हेलो गाईज, वेलकम तू माई चैनल, चलिए आज हम बहुत यूनिक तरीखे से पीजा बनाएंगे, आज हम बनाएंगे डॉमिन स्टाइल पीजा बर्गर, जैसे घर पे बनाना बहुत असान होता है, तो आईए बिना देरी करें वीडियो को हम शुरू करते हैं, आलेंगे प वह एक तो यह थाैचममच, लाल मिर्च, आप चाहें तो, कुत्वी लाल मिर्च भी डिण आड कर सकते है चम्मच औरिगेनो चम्मच चीली फ्लेक्स एक बार अच्छी से चला लेते हैं तो हमारा पीजा बर्गर के लिए इस्टफ एकदम रेडी है देखिए देखने में कितनी ज़्यादा टेस्टी एंड यम लग रही है आये कैस को करते हैं और हमारा बर्गर पीजा के लिए इस स्दक्भें धली हुर्ग और टर्गर करते हैं सब्सेपहले पाउ को बीच में से कत कर लेंगे इसे टूपाइश में डिवाइट कर लेते हैं हमने दोगें इसे टूपाइट में डिवाइट कर लिया है ने दोनों परींगे म०्णा सब्सुल कर देएंос ये पीजा सॉस इसे अच्छे से फैला देंगे देन जो श्टफ रेडी करा था उसे लगा देंगे श्टफ को अच्छे से लगा देंगे मॉजरेला चीज चीली फ्लैक्स देन औरिगेन उसे कर देंगे बंद लगाएंगे पीजा सॉस अच्छे से लातेंगे देन इस पे लगाएंगे हम चीज सम चिली फ्लैक्स देन औरिगेन इस्टफ एकदम पीजा बर्गर एकदम रेडी है आईए आभी से हम ओवन में नहीं बनाएंगे इसे हम कडाई में बनाएंगे तो देखें हमने पहले से ही कडाई गैस पे रख रखी थी गैस हमने अन कर दीती इसको हमने कवर कर दिया है ताकि इसमें बहुत सारी हीट हो जाए अब इस बर्गर को हम इसके अंदर रखेंगी कि अपने बर्गर को रख देते हैं देने कवर कर देते हैं हमने इसे कवर कर दिया है अब दो से तीन मिनट के लिए हम ऐसी ढखा रहने देंगे जब तक चीज बस्ट नहीं हो जाती सो तीन मिनट हो चुकी है आईए गैस की फ्लेम को हम अफ कर देते हैं अपने पीजा बर्गर को चेक कर लेते हैं तो देखे कितने अच्छी से चीज बस्ट हो गई है इन्हें हम एक प्लेट में निकाल लेंगे देखे गाईस डॉमनी स्टाइल पीजा बर्गर बनकर एकदम र प्रतों दूसे tule एकदमे हैं तो बंकर प्रतों दिए मेंम को अबयरा हैं अगया।